मुम्बरा में ट्राफिक के समस्या बढ़ते ही जा रही है दरसल मुम्बरा में होने वाली ट्राफिक से निपटने के लिए मुम्बरा पुलिस टीमसी और ट्राफिक बिभाग बड़े बड़े दावे कर रहे हैं ट्राफिक को कंट्रोल करने के लिए रोट के बीच में बने कट को भी बंद किया जा रहा है मगर जो कट खुले हैं वहाँ से लोग होकर निकलते हैं वो रॉंग साइट से गाड़ी चलाते हुए नजर आ रहे हैं हैरानी तो इस बात से भी होती है कि इन्हें रोकने के लिए एक भी ट्राफिक कॉंस्टेबल नजर नहीं आ रहा है आज हम आपको मुंबरा की ट्राफिक से जूजते हुए लोगों को दिखाएंगे कि किस तरह से अमरित नगर से शिमला पार्क तक ट्राफिक जाम लगी रही और कहीं भी ट्राफिक कॉंट्रोल करने के लिए एक भी ट्राफिक कॉंस्टेबल नजर नहीं आया हम आपको कॉसा कबरास्तान और जामा मस्जित के आसपास की तस्वीरे दिखाते हैं कि किस तरह से लोग मनमाने तरीके से उल्टे सीधे गाडियां चला रहे हैं जिसकी वजह से ट्राफिक जाम है उल्हें का तरम आको कोई से पता नहीं अपको साम का नहीं आपको आपकोक दूटार मिगयफां तरहां झाल कि लेएियां डापको कर दो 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 रमजान शुरूए और ट्राफिक जाम होना कहीत और परवाई यह की ट्राफिक कन्टोल करने के लिएwieंक्स्टेबिल नहीं नहीं है पुलिस ट्राफिक वीवाग रमजान में ट्राफिक कंत्रोल के कि हॉकर्स को भी रोड पर हाथ गाड़ी नहीं लगाने दे रही है इसके इलावा जहां रोड चोड़ा हुआ है वहाँ पर भी पार्किंग एरिया बन चुका है जिसे हटाने में टीमसी नाकाम साबित हो रही है अब देखने वाली बात यह है कि क्या वाकई में रमजान में ट प्राफिक जाम की स्थती बनी रहेगी तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रही है प्रहाटेंग अ प्राफिक जुझ से लोग भी होग वाली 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 एरिया वाली एंगी देखते रही है कि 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 में रही है जे झाली है